अज़ो फेट्श वेल्कम एटेनेशनल रेस्ट वैंट आज हम लोग इस वीडियो में इस लेशन में हम बात करने जा दे हुए हैं इंडिया और मलेशिया की बीच में इलेशंटिप के बारे में यह आपका बीपेसिजियेस पेपर वन का जो का इंटरफिय सेक्षन है उसमें ये जो international relations है उसमें इंडिया-Malaysia एक topic important हो सकता है तो इंडिया-Malaysia relation में हम लोग देखेंगे कि सबसे पहले तो मलेशिया को समझेंगे मलेशिया का भी location है कहां पे उसका इंडिया के साथ किस परकार का historical background रहा है किन-किन मुद्दों पे इंडिया और मलेशिया के बीच में dispute रहा है और कहां-कहां पे इंडिया और मलेशिया के बीच में सहयोग रहा है उसके बाद में हम लोग इसको way forward हम लोग देखेंगे तो हम लोग अगर इभी की बात करें तो अभी जो है मोहिर्दिन या सीन इसके न्रतित्य को बाली वाली अभी सरकार जो है अपना कार्यभार ग्रहन किया है उसके बात में देखा जा रहा है कि इंडिया और मलिसिया के बीच में कैसा इंडिया मलिस्या का आप लोकेशन इसको देख लीजिए तो यह एसियन कंट्री है यह साउथ इस्ट एसिया में यह मतलब लोकेटेड है बिरॉंग करता है यह इंडोनेसिया और थाइलेंड के लगभग थोड़ा से उपर पड़ता है कैपिटल इसका को अलामपूर है यह इक मैलेसिया को ओपनली सपोर्ट किया था मलेसिया इसमें पुवी तरह से सपोर्ट किया थां इसम्दिया और मलेसिया के बीच में dispute हुआ 1965 में इंडोनेसिया और मलेसिया के बीच में dispute हुआ जिसमें कि इंडिया जो है support किया पुरी तरसा मलेसिया को support किया हलाकि इसकी वजह से इंडिया और इंडोनेसिया की बीच में दिले संथ थोड़े से खराब हुए थे लेकिन इंडिया यहां पे मलेसिया क को शपड़ किया tay dur 65 में कोट गुट कुछ नेपिछ को फालो किया और दोनों किसी इस भी गुट में शामिल के बज़ाइस्ट अपने से खीर देखा तो गुट निपकिंड को फॉलो किया दोनों देश निटीन- टू मेंcket 122 में देखा Jawohl भारत सरकार के दोरा लुकिष्ट पॉलिसी लाया गया लुकिष्ट निती लाया गया और यह जो है इस टर जो हमारा खासकर देखा जो तो साउथ इस टेसें जो कंटी उसके साथ हमारा रिलेसंस इफ डिवलप करेने के लिए एक नया आयाम खुला था इसमें बताया जा रहा था कि अब जो साउथ इस्ट के जो निसंस है उनके साथ भी अच्छे रिलेसंस डिवलप करेने का समया गया तो 1992 में लुकिष्ट पॉलिसी को इसको सुरवात किया गया था फिर 2014 में देखा जा तो 2014 में इसी लुकिष्ट पॉलिसी को नेक्स्ट लिवल में ले जाया गया और जो डिप्लिमेटिक रिलेसंस था इंडिया मलिसिया की बीच में या फि इंडिया जो इस्टरन कंट्री की बीच में तो उसको एक्ट इस्ट पॉलिसी का नाम दिया गया गया हो जाए 14 में और मलिसिया जो है इसका केंद बिंदू के रूप में था दरसल इसको माना गया था कि पहले जो लोकिस्ट पॉलिसी था दरसल हम लोग इस्ट के तरफ हम लोग देखना सुरू किये थे पूरब के देशों के तरफ हम लोग देखना सुरू किये थे लेकिन एक्ट लाख लोग जो हैं वो मलेसिया में हैं और मलेसिया के जो टोटल पॉपुलिशन है उसका लगब आठ परसेंट पॉपुलिशन जो हैं वो इंडियन ओरिजन की पिपल हैं इसके लाब बहुत सारे ऐसे बाइलेटरल एग्रिमेंट हुए हैं दोनों दिव पच्छी समझ होता सा जाकिर नायक जाकिर नायक जो की इंडिया उस पे क्रिमिनल चार्ज लगाया था टेरिस्ट की चार्ज लगाया था और जाकिर नायक जो हैं मलेसिया में भाग गया और मलेसिया जो है उसको सौंपने में आना कानी करने लगी हाला कि मलेसिया के साथ 2011 में एक्स्ट्राडिसें मतलब जाकरिनायक को भारत में उसको नहीं बिजा गया इससे इलेट देखे तो 2011-11 में एक स्टाइडिसेन टीटी हुआ था यानि प्रत्यारपन संदी जो समझाता हुआ था इंडिया और मलेसिया के बिच में लेकिन उसका वायलेशन हुआ दोजा बारे में देखे तो इंडिया और मलेसिया के बिच में अप्रादिक मामला में एक दुस्ते को सहायता कहने के लिए एक सहयोग के हाथ बढ़ाया गया था लेकिन इसको भी वायलेट किया गया क्योंकि जो जाके रायक उसको सौपा ने गया उनाइटेड निस्सन में भी एक इसू आया था जिसके बज़ा से इंडिया और मलिशिया के बिच में डिस्प्यूट हुआ काफी ज़्यादा disturb हो गया था अब हम लोên देखें इंडिया और मलेसिया के बिच में कहां पे सहयोग है, कोपरेशन कहां पे हैं, तो सबसे पहला देखें तो पामाईल, पामाईल जो कि हम लो नाजल तेल कहते हैं, जो नाजल का जो तेल होता है, उसको इंडिया और मलेसिया के बिच में लगव 17.2 अरब डॉलर का ब्यापार होता है लेकिन इसमें जो 10.8 बिलियन डॉलर जो है उसमें इंडिया इंपोर्ट ही करता है मतलब हमारे यहां पर ट्रेड डिफिसीट है अगला हम लोग देखें कोपरेशन में हम लोग देखें त्रेड किया है तो इंवेश्टमेंट भी बहुत आया है टेयोरीज में और इंटरनेशनल क्राइम पे आतंकवाद और अंतराश्ट्रिय जो क्राइम है उस पे इंडिया और मलेसिया हमेशा साथ दिखाई दिए हैं इसके अलाबा देखें तो नेता जी सुबास चंद्रबोश भारत इस संगीत है भारतिय नित्य है जिसे कि कठ्थक हो गया या और भी जो इंडियान कल्चर का जो डांस होता है वो सबको वहां पर पसिच्छन दिया जाता और दिपच्छी संबंदों में खासके संस्कृति संबंदों को बढ़ावा देने के लिए ये एक सेंटर बनाए गया इनरेवल सोर्स और इनरजी जो इनरफिक त EVERY इसमें बी इंडिया और मलिषिया दिखते हैं कि बहुत साथि जो विचार्थ हों मिलते थे हिं इंडिया बहुत ज्यादा मलिषिया ऎंडिया के लिए इंपॉर्टेटि इसलीए भी हो जाता है क्योंकि मलिषिया जो है आसियान एक अच्छा relation develop किया सकता है उसके अलबा देखा है तो जिस तरह से Malaysia का location है तो Indian Ocean Pacific Ocean यानि जो हिंद मास आगर और पसांत मास आगर को connect कहने में भी सहयोग कर सकता है तो यह सारे चीज जो हम लो जो देखें वो cooperation है, सहयोग है भारत और Malaysia के बिच में अब है कि ऐसे में इसका way forward हम लो देखें तो way forward में सबसे पहला point ही हमाई सामने आता है कि अभी हम लो जैसे कि देखें लबबद 24 लाख लोग जो है Indian origin के वो Malaysia में है जो कि वहाँ का population का 8% हो, 8% population Indian origin है तो एक हमारा बहुत बड़ा population एक जो है Malaysia में रहता है उसके लावा मलक्का स्टेट के लिए बहुत जो मलक्का जल्डमुदू है उसमें भी Malaysia के बहुत बड़ा भूंका हो जाती है South China Sea में Malaysia के भूंका हो जाती है तो इस वज़ा से India और Malaysia के बिच में संबंधों को और भी इसको अच्छा बहतर बनाने कोशिश करना चाहिए दोनों को धैयर रखना चाहिए अगर कुछ भी बाद होती है तो उस पर पैसंस रखना होगा और जो गुड रिलेसंसी पर उसको डिवलब करने पर विचार करना चाहिए तो हम लोग टोटल इसमें India और Malaysia के बारे में हम लोग definition कियें इसमें हम लोग basic चीज़ों को देखें तो question जो है आपको India-Malisia relationship पर पुछ सकता है कुछ current aspects को लेकर ही पुछ सकता है उसके साथ-साथ ये सारे चीज़ें जो है अगर India-Malisia relationship पुछता है ये सारे points को अगर आप याद रखते हैं तो आपको answer लिखने में काफी ज्यादा मदद मिल जाएगी ठीक है Okay friends, thanks for watching, okay bye bye and take care